सभी को नमस्कार। आज हम गद्यांश के आधार पर प्रश्न उत्तर कर रहे हैं। पाठ है EK KAHAANI YAH BHI और लेखिका है मनु भंडारी। इसमें सबसे पहला प्रश्न आता है, पाठ और लेखिका का नाम लिखिए। पाठ का नाम है EK KAHAANI YAH BHI और लेखिका है मनु भंडारी। फिर प्रश्न आता है कि लेखिका के पिता का इंदौर से अजमेर आने का क्या कारण था। लेखिका के पिता मूलतः इंदौर के रहने वाले थे, किंतु वहाँ उनकी आर्थिक स्थिति इतनी अस्त व्यस्त हो गई थी कि उन्हें इंदौर छोड़ करके अजमेर आना पड़ा था। दूसरा प्रश्न आ जाता है कि भग्नावशेषों को ढोते पिता का अभिप्राय स्पष्ट कीजिए। भग्नावशेषों को ढोते पिता का अर्थ है उनके पिता की पहले आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी थी, उनका परिवार धन वैभव से परिपूर्ण था, उनके पिता को इसका अहंकार था, किंतु अब उनकी दशा अस्थिर हो गई थी। अब वे अपने पुराने वैभव की यादों के सहारे जीते थे, अर्थात वे अपनी जिंदगी को जैसे तैसे काट रहे थे। यह है भग्नावशेष। तीसरा प्रश्न है, लेखिका की माँ के डरी रहने का क्या कारण था। इसका उत्तर है, वस्तुतः लेखक लेखिका की माँ बहुत साधारण एवं सरल स्वभाव वाली नारी थी। वह उनके पिता की आज्ञाकारी सेविका थी, लेकिन उनके पिता अहंकारी थे। आर्थिक स्थिति खराब होने पर उनका यह अहंकार क्रोध में बदल गया। अब वे स्वभाव से भी चिड़चिड़े हो गए थे। उन्हें बात बात पर गुस्सा आता था। उनका यह गुस्सा अपनी पत्नी पर ही उतरता था, इसलिए वह सदा डरी डरी रहती थी कि न जाने कब वह पति के क्रोध का भाजन बन जाए। उसके बाद प्रश्न आता है कि लेखिका के पिता को शब्दकोश लिखने का क्या लाभ हुआ। लेखिका के पिता ने हिंदी अंग्रेजी के अत्यंत सफल शब्दकोश की रचना की। इस शब्दकोश से उन्हें खूब यश प्राप्त हुआ, किंतु धन प्राप्त नहीं हुआ। इस तरह से ये थे हमारे आज के प्रश्न।